हेलो दोस्तों, beauty with technique BT channel पर आपका स्वागत है। चलिए आज ना हम कुछ यूनिक तरीके से साड़ी को ड्रैप करते हैं। साड़ी ड्रैप करने का तरीका तो वही है, बट हम इसे किसी और तरीके से कैरी करेंगे। चलिए सबसे पहले एज it is हम अपना एक जो राउंड कंप्लीट करते हैं वो हमने कंप्लीट किया और बात करते हैं karwachuth की। तो karwachuth पर तो मेनली ना सीधे पल्लू की साड़ी ही अच्छी लगती है, मतलब ट्रेडिशनल look में। तो सबसे पहले हम अपनी कवर करने के बाद में अपने पल्लू के लिए लेंथ मेज़र कर लेंगे। इसके लिए हम छोटी छोटी सी प्लीट्स बनाएंगे। उस प्लीट्स के बाद में हम अपने शोल्डर पोर्शन पर इसे रखकर अपनी एक जो लेंथ होती है, हमें जितना लंबा आगे का पोर्शन हमें रखना है उसके हिसाब से हम अपनी पल्लू की लेंथ साड़ी के मतलब मेज़र कर लेंगे। देख लीजिए आप, हमने इसे थोड़ा सा लॉन्ग रखा है क्योंकि ये साड़ी ना का मेन पार्ट जो ना इसका पल्लू है, क्योंकि ये थ्रेड वर्क के साथ में है, आ, मतलब रेशम वर्क जिसको बोलते हैं वैसा इसका वर्क है। हैवी एम्ब्रॉयडरी की साड़ी है ये, जिस और रेड कलर में है। मेनली karwachuth पर रेड येलो ऐसे ही कलर अच्छे लगते हैं। तो हम अब इसके बॉर्डर के अकॉर्डिंग अपनी छोटी छोटी सी प्लेट्स को अरेंज कर लेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं वीडियो में कि बॉर्डर के अकॉर्डिंग ही अपने अपनी प्लेट्स को अरेंज किया है। अब हम बात करते हैं कि इसी हैवी बॉर्डर में हम पिनअप कैसे करें। तो इसे में ना पिन से टक इन करने में प्रॉब्लम होती है शोल्डर पोर्शन पर। तो हम क्या करेंगे, सारी प्लेट्स के ऊपर एक बड़ा वाला सेफ्टी पिन अलग से सिक्योर कर देंगे। Then उसके बाद ना हम सिर्फ अपना लास्ट बॉर्डर लेकर, लास्ट प्लीट को लेकर उस पर शोल्डर पोर्शन पर उसे टक इन कर लेंगे, जिससे हमें पिन अप करने में कोई दिक्कत ना होगी। देख सकते हैं आप। और फिर हम अपनी मेज़रमेंट लेकर उसे पल्लू को छोड़ देंगे, क्योंकि हम पहले लोअर प्लीट्स पर काम करेंगे। ये ना थोड़ा सा शाइनी कपड़ा है, शिमरी कपड़ा है, हल्का फुल्का सा इसमें शाइन है। तो ऐसी ट्रेडिशनल वेयर साड़ी है ना अच्छी लगती है फेस्टिव सीज़न में, karwachuth जैसे फेस्टिवल्स पर। अब हम अंदर की ओर अपनी जो एक्स्ट्रा प्लीट्स होती है उसे अंदर की ओर कर कर अपनी प्लेट्स को एक सा कर देंगे झटक कर, और इसे अंदर की ओर टक इन कर लेंगे। इसमें ना नीचे की साइड में पेच वर्क है, जैसे कि पहले लहंगा पैटर्न साड़ी बोला जाता था, इस टाइप का इसमें पेच वर्क है, जैसा कि इसकी स्लीव्स पर आपको दिखाई दे रहा है सेम। अब हम एक्स्ट्रा पार्ट को पीछे की ओर थोड़ा सा टक इन करके इसे छोड़ देंगे। अब हम बात करते हैं फिर से पल्लू पोर्शन पर आते हैं। अब हम क्या करेंगे, ये अपने पूरे पल्लू को आगे की साइड से अरेंज कर कर इसे एक उस छोटा सेफ्टी पिन से ना इसे ऊपर की ओर फ्रंट में ना सिक्योर कर लेंगे, जिससे क्या होता है कि आप रेडी तो जल्दी हो जाते हैं, शाम तक आपको इस साड़ी को कैरी करना होता है, तो इससे साड़ी का पल्लू इधर से उधर नहीं होता है। जैसा कि आप देख रहे हैं वीडियो में आपको दिखाई दे रहा होगा कि मैंने एक छोटा पिन वहाँ पर सिक्योर किया है, क्योंकि ये हैवी एम्ब्रॉयडरी की साड़ी है तो हो सकता है कि आपका पल्लू थोड़ा सा सरक जाए। अब इसके बाद में ना जो पीछे का हमारा पोर्शन होता है, जो बैक एरिया होता है, वहाँ पर हम एक सेफ्टी पिन के साथ में अपनी पीछे का पोर्शन है उसे कवर अप कर लेंगे। इसे यहाँ पर एक पिन अप पिन से सिक्योर कर लेंगे। साड़ी में देख, देखिए आप कितना हैवी है, इससे पूरी साड़ी का फ्रंट लुक जो है फ्लांट होके आ रहा है, क्योंकि ये ही इसका मेन है, इसका पल्लू इस साड़ी का मेन है। अब आगे की बात करते हैं तो आगे की प्लेट्स भी ना इधर उधर होती हैं सबकी, तो हम दो से तीन प्लेट्स लेकर उसे अरेंज कर कर अंदर की ओर से अपनी बॉर्डर को हटाकर अंदर की ओर इसे पिन से पिन अप कर लेंगे, इसे पिन से टक इन कर लेंगे, जिससे कि वो प्लेट्स भी ना इधर उधर ना हो, जिससे हमारी साड़ी मैसी ना लगे। एज इट इज़ आपकी साड़ी शाम तक ऐसी ही रहेगी। ये हमारा साड़ी का लुक कंप्लीट हो गया। बट अगर हम पूजा पाठ करते हैं तो हमें सिर पर पल्लू लेने की आवश्यकता पड़ती है, तो इसलिए ना हम एक दुपट्टा कैरी करेंगे रेड कलर का। आप जो भी यूज़ करते हैं, कुछ लोग चुनरी का दुपट्टा यूज़ करते हैं, तो आप रेड कलर का कोई भी दुपट्टा ले लीजिए और उस पर छोटी छोटी सी प्लीट्स बनाकर उसे लेफ्ट शोल्डर पर टक इन कर लीजिए, जिससे ना आपकी साड़ी एज इट इज़ रहेगी। आपको अगर सिर पर पल्लू लेने की ज़रूरत पड़ती है तो आप इस दुपट्टे से इसे पल्लू कवर कर लीजिए, जिससे आपका काम भी हो जाएगा और आपका लुक भी बना रहेगा, जिससे आप स्टाइलिश लुक भी दिखाई देगा। अब हम इस फिर स्टाइलिश लुक देने के लिए इसका जो एरिया है ना, बैक एरिया, उसकी साइड से हम इसे लेकर साइड में अपने प्लीट्स के साइड में इसे टक इन कर लेंगे। देख सकते हैं आप जैसे मैंने टक इन किया। देखिए हमारा साड़ी का लुक कंप्लीट है। आप आई होप्स आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।